आज मैं परवल की ऐसी धमाकेदार रेसिपी आपसे शेयर करूंगी जिसे देखते ही आप कहेंगे, रिंकू आपने इस रेसिपी को पहले क्यों नहीं बनाया, इतना देरी क्यों कर दिया। तो इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है फ्रेंड्स, मैं आपको वीडियो में आगे बताती जाऊंगी। तो सबसे पहले रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम परवल लिए हैं। परवल को मैंने अच्छे से धुल करके सूती कपड़ा से पोंछ लिया है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे, परवल के दोनों एंड पार्ट इस तरीके से कट करके थोड़ा थोड़ा हटा देंगे। तो छोटी सी स्टोरी ये है ना फ्रेंड्स कि आज मेरे घर में कोई भी सब्जी नहीं थी, बस थोड़े से परवल थे और मेरे घर में आए थे मेहमान और इतनी धूप है कि बाहर जाने का मन नहीं कर रहा है, तो सब्जी कौन लाएगा और मेहमानों को हमें स्पेशल हमेशा खिलाना ही होता है। तो मैंने दिमाग लगाया और इसी परवल से मैंने इतनी ज़बरदस्त रेसिपी बना दी कि इस रेसिपी के आगे महंगे महंगे रेस्टोरेंट होटल की सब्जियाँ भी फेल हो जाएंगी। तो देख लेते हैं रेसिपी। तो इसके लिए हम परवल को पहले इस तरीके से कट कर लेंगे, यानी परवल की एक साइड ना हल्का हल्का कट्स लगाएंगे तिरछा में ऐसे, ये देखिए। तो आधा आधा इंच की गैपिंग पर ऐसे परवल में कट्स लगाते जाएंगे। पूरी तरह से नहीं कट करना है, नहीं तो ये रेसिपी बिगड़ जाएगी, यानी कि परवल का जो शेप है ख़राब हो जाएगा। तो जैसे हमने एक साइड परवल में कट्स लगाए हैं, उसी तरीके से परवल के अपोजिट साइड भी ऐसे ही कट्स लगाते जाएंगे। तो एक बार और देख लीजिए मैं कैसे कट्स लगा रही हूँ। इस तरीके से परवल को लेंगे हाथ में और ऐसे आधा आधा इंच की गैपिंग पर ऐसे तिरछा शेप में परवल को कट करते जाएंगे। देखिए इसी तरीके से इसके अपोजिट साइड यानी परवल को घुमा करके फिर से इसी तरीके से कट्स लगाएंगे। ये देखिए, देख रहे हैं, बहुत ही आराम से ये कट जाते हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। और इतना बढ़िया इसका डिज़ाइन बनकर तैयार होता है ना फ्रेंड्स, जिनको भी ये रेसिपी आप सर्व करेंगे सबसे पहले तो वो यही पूछेंगे कि आपने इस रेसिपी को बनाया कैसे है या फिर आपने किस रेस्टोरेंट से इसे मंगाया। बहुत अमेजिंग रेसिपी है फ्रेंड्स, तो वीडियो बिना स्किप किए फुल वॉच करिएगा। इसी तरीके से देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी परवल में कट्स लगा लिए हैं और जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है ना, इसकी रेसिपी जब बनकर तैयार होगी तो खाने में भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगेगी। तो यहाँ पे देखिए सभी परवल में हमने कट्स लगाकर रेडी कर लिए हैं। अभी इसे साइड में रखते हैं, फटाफट चलते हैं कुकिंग के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में ले लेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच तेल। मैंने इस रेसिपी में सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल गर्म होने पर इसमें ऐड करेंगे परवल, जिसमें हमने इस तरीके से तिरछा शेप में कट्स लगाया था। गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर परवल को हम एक साइड दो से तीन मिनट तक सिकने देंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गया है। अब हम इसका साइड चेंज करेंगे, यानी परवल को हमें दोनों साइड बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब इसे दो से तीन मिनट तक दूसरी साइड भी फ्राई होने देते हैं। तब तक फटाफट एक तैयारी और कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, तीन प्याज लिया है, दोनों को मैंने अच्छे से धो करके रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले टमाटर को कट कर लेंगे। तो टमाटर को दो भाग करके बीच वाला पोर्शन कट करके हटा देंगे, फिर इस तरीके से टमाटर को रफली चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर को कट कर लिया है। इसी तरीके से प्याज को भी कट कर लेंगे। तो प्याज को हम इस तरीके से पहले दो भाग कट करके ऐसे लंबाई में पतले पतले स्लाइस कर लेंगे। ऐसा करने से प्याज हमारा जल्दी से कुक हो जाएगा, इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।
तो यहाँ पे मैंने तीनों ही प्याज को कट कर लिया है। प्याज टमाटर हमारा कट करके रेडी है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं परवल की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, परवल हमारा दोनों साइड बहुत ही अच्छे से सिक गया है। इसका कलर देखिए बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, है ना। तो बस इससे ज़्यादा इसको डार्क नहीं करना है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि अगर आप इससे ज़्यादा इसको डार्क कर देंगे तो इसका जो टेस्ट है ना जलने जैसा आएगा। तो इसलिए बस इसको हल्का सा इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब इसी तेल में कटे हुए प्याज टमाटर ऐड कर देंगे और साथ ही में डाल देंगे छः से सात छीली हुई लहसुन की कलियाँ, आधा इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े। अब इस रेसिपी को एकदम रेस्टोरेंट वाला टच देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ छः से सात काजू के दाने। काजू के जगह पर आप चाहें तो मूंगफली भी यूज कर सकते हैं। सभी को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर इसमें डाल देंगे पाँच से सात हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। हरी मिर्च के जगह पर आप लाल सूखी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, पर हरी मिर्च इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है। सभी को अच्छे से मिला करके मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक फ्राई करेंगे। तो दो मिनट हो गए मुझे इन सभी चीज़ों को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, काजू सारी चीज़ें खूब अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और एक प्लेट में रख लेते हैं और इसे साइड में पंखे के नीचे रख देंगे ताकि ये बढ़िया से ठंडा हो जाए। उसके बाद इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को निकाल दिया है। अब इसे हम ठंडा करके पीस लेंगे। तो यहाँ पे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और काजू सारी चीज़ें ठंडी हो गई हैं। तो अब मैं इसे मिक्सर जार में ऐड कर ले रही हूँ। अब इसमें वन टीस्पून पानी डाल करके पीस लेंगे और इस तरीके से देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। मैं इसका टेक्सचर आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए, देख रहे हैं। तो इस पेस्ट को हमें दरदरा नहीं पीसना है, इस तरीके से एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। जितना फाइन इस पेस्ट को पीसे रहेंगे उतना ही ग्रेवी हमारी स्मूथ दिखेगी और देखने में काफ़ी टेम्पटिंग लगती है। अभी उस पेस्ट को साइड में रखेंगे, वापस उसी कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल और गर्म करेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच कलौंजी यानी कि मंगरेला। इसमें बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लेकर आता है कलौंजी और ये हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। कलौंजी जैसे ही हल्का सा भुन जाएगा फिर इसमें डाल देंगे पीसा हुआ मसाला पेस्ट। जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे। तो पहले ही हमने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और काजू को भून लिया है। बचे ड्राई मसाले, तो ड्राई मसालों को तो भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस चार से पाँच मिनट इसे ढककर पकाएंगे और मसाले खूब अच्छे से भून जाते हैं। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे मसालों को पकाते हुए लो फ्लेम पर और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मसाले हमारे खूब अच्छे से भुन गए हैं। मसालों का टेक्सचर भी देख सकते हैं पूरी तरह से चेंज हो गया है और इसमें से इस टाइम ना बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है।
तो अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए परवल और साथ ही में डाल देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी परवल को अच्छे से मसालों से कोट कर देंगे। अब फ्राई किए हुए परवल को इन भुने हुए मसालों के साथ ढक करके दो से तीन मिनट तक और भुनेंगे। ऐसा करने से मिर्च मसालों का जो फ्लेवर है परवल के अंदर तक खूब अच्छे से चला जाता है, जिससे कि इस रेसिपी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इसे भूनते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी और अच्छे से मिला लेंगे। तो इस रेसिपी में हमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बस पानी की क्वांटिटी आप देख लीजिए उतनी होनी चाहिए कि ऐसे जब हम परवल को मिक्स करें तो परवल अच्छे से ग्रेवी में डूबा हुआ हो। और ग्रेवी की थिकनेस आप देख सकते हैं कैसी होनी चाहिए पानी डालते समय, क्योंकि इस सब्जी को हमें ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्जी नहीं बनानी है। पानी उतना होगा कि ग्रेवी जो है ना सब्जी के ऊपर लिपटी हुई हो। अब इसे ढक करके लो फ्लेम पर पंद्रह से सत्रह मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो पंद्रह से सत्रह मिनट हो गए मुझे इसे लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली परवल की बहुत ही अमेजिंग सुपर धमाकेदार रेसिपी बन के रेडी है, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। इसको थोड़ा सा और फ्लेवरफुल बनाते हैं। इसमें डाल देंगे दो चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने तवे पर रोस्ट करके फिर हाथों से ऐसे क्रश करते हुए ऐड किया है। गैस का फ्लेम बंद करके इसे अच्छे से मिला देंगे और ढक देंगे दो मिनट के लिए, ताकि कसूरी मेथी का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली एकदम डिफरेंट तरीके से परवल की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। ये रेसिपी आपको महंगे महंगे रेस्टोरेंट और होटल में भी नहीं मिलेगी, इतनी ज़बरदस्त है ये। एक बार इस रेसिपी को बनाकर देखना फ्रेंड्स, खाकर आपका मन खुश हो जाएगा। और जिनको भी इस तरीके से परवल की ये रेसिपी बनाकर सर्व करेंगे, हर कोई आपका तारीफ़ करते नहीं थकेगा। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी या फिर दाल चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, सबके साथ ये बहुत ही ज़्यादा खाने में डिलीशियस लगता है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.